ओम नमः शिवाय। आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। श्री ब्रह्मा जी कहते हैं, नारद, भगवान शंकर के अपने स्थान को चले जाने पर सखियों सहित देवी पार्वती भी अपने रूप को सफल करके महादेव जी का नाम लेती हुई अपने पिता के घर चली गई। पार्वती जी का आगमन सुनकर मैना और हिमाचल दिव्य रथ पर आरूढ़ होकर हर्ष से विह्वल होकर उनकी अगवानी के लिए अर्थात उनके सम्मान के लिए, उनके स्वागत के लिए चले। पुरोहित, पुरवासी, अनेकानेक सखियां और अन्य सभी संबंधी भी वहां पहुंचे। पार्वती जी के सारे भाई मैनाक आदि बड़े हर्ष के साथ जय जयकार करते हुए उन्हें घर ले जाने के लिए आ गए। इसी बीच में पार्वती अपने नगर के निकट आ गई। नगर में प्रवेश करते समय शिवा देवी ने अपने माता पिता को देखा, जो कि अत्यंत प्रसन्न और हर्ष से विह्वलचित्त होकर दौड़े चले आ रहे थे। उन्हें देखकर हर्ष से भरी हुई काली ने सखियों सहित प्रणाम किया। माता पिता ने पूर्ण रूप से आशीर्वाद देकर पुत्री को अपने सीने से लगा लिया और ओ मेरी बच्ची, ऐसा कहकर प्रेम से विह्वल होकर रोने लगे। फिर अपने घर की दूसरी दूसरी स्त्रियों और भाभियों ने भी बड़ी प्रसन्नता के साथ प्रेम पूर्वक उन्हें अपनी भुजाओं में भरकर भेंट लिया। देवी, तुमने अपने कुल का उद्धार करने वाले उत्तम कार्य को अच्छी प्रकार सिद्ध किया है। तुम्हारे सदाचरण से तो हम सब लोग भी पवित्र हो गए। ऐसा कहकर सभी लोग हर्ष के साथ पार्वती जी की भूरी भूरी प्रशंसा करते हुए उन्हें प्रणाम करने लगे। लोगों ने चंदन और सुंदर फूलों से शिवा देवी को पूजित किया और फिर उस अवसर पर विमान पर बैठे हुए देवताओं ने भी पार्वती जी को नमस्कार करके उन पर आसमान से ही फूलों की वर्षा करते हुए स्तुति की। हे नारद, उस समय तुम्हें भी एक सुंदर रथ पर बिठाकर ब्राह्मण आदि सभी लोग नगर में ले गए। फिर ब्राह्मण, सखियों और दूसरी स्त्रियों ने बड़े आदर के साथ शिवा का घर के भीतर प्रवेश कराया। स्त्रियों ने उनके ऊपर बहुत सारी वस्तुएं निछावर की। ब्राह्मणों ने आशीर्वाद दिए। मुनीश्वर, पिता हिमवान और माता मेनका को बड़ी प्रसन्नता हुई। उन्होंने अपने गृहस्थ आश्रम को सफल माना और ये अनुभव किया कि कुपुत्र की अपेक्षा सुपुत्री ही श्रेष्ठ है। इस बात को आप सभी बहुत ध्यानपूर्वक सुनिएगा कि कुपुत्र की जगह एक सुपुत्री ही श्रेष्ठ है। यहाँ पर समाज के लिए भी एक बहुत बड़ा संदेश है कि एक बेटे की चाह में अक्सर लोग अपनी कोख में ही, खासकर परिवार के लोग या उनको जबरदस्ती ही उनकी कोख में बच्चियों की हत्या करवा दी जाती है। तो इसलिए कहा जाता है कि अगर आप पुत्र की चाहत रखते हैं और पुत्र ने आपकी देखभाल नहीं की, जिसके कारण बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे बुजुर्गों को इस दयनीय अवस्था में जब उन्हें अपने परिवार के सहारे की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, उस समय उन्हें या तो सड़कों पर भटकने के लिए छोड़ दिया जाता है या फिर वृद्धाश्रम में भेज दिया जाता है।
हालांकि सारे बेटे ऐसे नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी आजकल आप देखेंगे कि आपके आसपास आपको कुछ ना कुछ लोग ऐसे जरूर मिल जाएंगे जिनकी हालत देखकर आपको खुद भी उन पर दया आएगी। तो सबसे पहले जरूरी है कि अपने घर में अपने बच्चों को सही शिक्षा देना, चाहे वो बेटा हो या बेटी हो। कई बार गलतियां बेटियों की भी हो जाती हैं, पता नहीं यहाँ पर ये बात आपको मेरी पसंद आएगी कि नहीं आएगी, लेकिन देखिए ताली कभी एक हाथ से नहीं बजती है। अगर हम बेटों को और बेटियों को भी अच्छी शिक्षा देंगे तो बेटी जिस घर में जाती है उस घर में कभी बर्बादी नहीं हो सकती, उस घर में बुजुर्गों का कभी अपमान नहीं हो सकता। ठीक वैसे ही अगर बेटों को अच्छी शिक्षा दी जाए, अच्छे संस्कार दिए जाएं, तो बेटे भी कभी अपने माँ बाप को बुजुर्गावस्था में कभी भी वृद्धाश्रम नहीं भेजेंगे। देवी पार्वती की की गई तपस्या की सफलता सुनकर उनके माता-पिता कितने प्रसन्न हुए, इस बात का वर्णन तो आप इस अध्याय में सुन ही रहे हैं। जब उनकी जो आसपास की स्त्रियां थीं सबने अपनी अपनी प्रिय वस्तुएं देवी पर निछावर की, तो ब्राह्मणों ने भी उन्हें आशीर्वाद दिए। पिता हिमवान और माता मेनका को तो बहुत ही प्रसन्नता हुई। जाहिर सी बात है, जिनकी पुत्री ने साक्षात भगवान महादेव का वरण कर लिया हो, उन्हें प्रसन्नता क्यों नहीं होगी। उन्होंने अपने गृहस्थ आश्रम को सफल मानकर ये अनुभव किया कि कुपुत्र की अपेक्षा सुपुत्री ही श्रेष्ठ है। गिरिराज ने ब्राह्मण और बंदीजनों को ढेर सारा धन दिया और ब्राह्मणों से अपने घर पर मंगल पाठ करवाया। हे मुने, इस प्रकार पार्वती जी के साथ हर्ष भरे माता पिता, भाई तथा भाभियां भी घर के आंगन में प्रसन्नतापूर्वक बैठी। फिर हिमवान प्रसन्न चित्त से सभी का आदर सत्कार करके गंगा स्नान के लिए गए। अब यहाँ पर भी शंभु ने जो लीला रचाई उसका वर्णन भी सुनिए। जब बीच में ही सुंदर लीला करने वाले भक्त वत्सल भगवान शंभु एक अच्छा नाचने वाला नट बनकर मेनका के पास आ गए। उन्होंने बाएं हाथ में सींग और दाहिने हाथ में डमरू ले रखा था। पीठ पर उन्होंने कथरी रख छोड़ी और लाल वस्त्र पहने वे भगवान रुद्र नाच और गान में अपनी निपुणता का परिचय दे रहे थे। सुंदर नट का रूप धारण किए हुए भगवान शिव ने मेनका के पास बैठी हुई स्त्रियों की टोली के पास में जाकर बड़ा सुंदर नृत्य किया और अत्यंत मनोहर नाना प्रकार के गीत भी गाए। उन्होंने वह सुंदर ध्वनि करने वाले कई प्रकार के श्रृंग और डमरुओं को भी बजाया तथा नाना प्रकार की बड़ी मनोहारिणी लीलाएं भी की। नटराज की उस लीला को देखने के लिए नगर के सभी स्त्री पुरुष और बालक वृद्ध भी सहसा वहां पहुंचे। मुने उस सुमधुर गीत को सुनकर और उस पर भी उस उत्तम मनोहर नृत्य को देखकर वहां आए हुए सभी लोग तत्काल मोहित हो गए। मैना भी मोही गई। उधर देवी पार्वती ने अपने हृदय में भगवान शंकर का साक्षात दर्शन कर लिया। वे त्रिशूल आदि चिन्ह धारण किए अत्यंत सुंदर दिखाई दे रहे थे। उनका सारा अंग विभूति से विभूषित था। वे हड्डियों की माला से अलंकृत थे। उनका मुख सूर्य, चंद्र और अग्नि रूप तीन नेत्रों से उद्भासित था।
उन्होंने नाग का यज्ञोपवीत धारण किया था। उनके उस सुरम्य रूप को देखकर दुर्गा प्रेमावेश से मूर्छित हो गई। गौरवर्ण विभूषित दीन बंधु दया सिंधु और सर्वथा मनोहर महेश्वर पार्वती जी से कह रहे थे कि वर मांगो। अपने हृदय में विराजमान महादेव जी को इस रूप में देखकर देवी पार्वती ने उन्हें प्रणाम किया और मन ही मन ये वर भी मांगा कि आप बस मेरे पति हो जाइए प्रभु। प्रीतियुक्त हृदय से शिवा को वैसा कल्याणकारी वर देकर वे पुनः अंतर्ध्यान हो गए और वहां पूर्ववत भिक्षा मांगने वाला नट बनकर पहले की तरह उत्तम नृत्य करने लगे। उस समय मैना सोने की थाली में रखे हुए बहुत सारे सुंदर रत्न लेकर उन्हें प्रसन्नतापूर्वक देने के लिए गई। उनका वह ऐश्वर्य देखकर भगवान शिव बड़े ही प्रसन्न हुए। मन में तो बड़े प्रसन्न हुए, परंतु उन्होंने उन रत्नों को स्वीकार नहीं किया। वे भिक्षा में उनकी पुत्री शिवा को ही मांगने लगे। अब आप भी मन में धारणा कीजिए कि कहाँ तो भला भगवान शिव और कहाँ एक साधारण सनट। मैना अपनी पुत्री का हाथ किसके हाथ में देना चाहती थी? अब भोलेनाथ की लीला तो देखिए, पहले उन्होंने देवी पार्वती की परीक्षा ली, फिर उन्होंने अब उनकी माता मैना की परीक्षा लेना चाहा। जब मैना से उन्होंने उनकी पुत्री का हाथ मांगने की बात की और फिर से वो पहले की तरह सुंदर नृत्य और गान करने को तैयार हुए, तो मैना उस भिक्षुक नट की बात सुनकर बहुत ही क्रोधित हो गई और लगी उसे डांटने फटकारने। उनके मन में तो उसे बाहर निकाल देने की भी इच्छा हुई। इसी बीच में गिरिराज हिमवान गंगा जी से स्नान कर कर लौट आए। उन्होंने अपने सामने उस नराकार भिक्षुक को आंगन में खड़ा हुआ देखा और मैना के मुख से सारी बातें सुनकर उन्हें भी बड़ा क्रोध हुआ कि भला नट हमारी पुत्री से विवाह करना चाहता है। उन्होंने उसी समय अपने सेवकों को आज्ञा दी कि इस नट को यहां से बाहर निकाल दो। मुनिश्रेष्ठ, वे नटराज विशालकाय अग्नि की भांति अपने उत्तम तेज से प्रज्वलित हो रहे थे, उन्हें छूना भी कठिन था। अब ऐसे में उन्हें कोई बाहर तो भला क्या निकाल सकता, कोई उन्हें छू तक नहीं पाया, क्योंकि उन्हें छूना भी बड़ा कठिन था। तात फिर तो नाना प्रकार की लीलाओं में विशारद उन भिक्षु शिरोमणि ने शैलराज को अपना अनंत प्रभाव दिखाना प्रारंभ कर दिया। हिमवान ने देखा कि भिक्षुक ने वहां तत्काल ही भगवान विष्णु का रूप धारण कर लिया है। उनके मस्तक पर किरीट, कानों में कुंडल और शरीर पर पीत वस्त्र शोभा पा रहे हैं। उनकी चार भुजाएं हैं। हिमवान ने पूजा के समय गदाधारी श्रीहरि को जो जो पुष्प आदि चढ़ाए थे, वे सब उन्होंने उस भिक्षुक के शरीर और मस्तक पर देखे। फिर गिरिराज ने उन भिक्षु शिरोमणि को जगत सृष्टा चतुर्मुख ब्रह्मा जी के रूप में देखा, जिनके शरीर का वर्ण लाल था और वे वैदिक सूक्त का पाठ कर रहे थे।
फिर शैलराज ने उन कौतुककारी नटराज को एक क्षण में ही जगत के नेत्र रूप सूर्य के आकार में देखा। तात, इसके बाद तो वे महान अद्भुत रुद्र के रूप में दिखाई दिए। उनके साथ देवी पार्वती भी थी और वे उत्तम तेज से संपन्न रमणीय रुद्र धीरे धीरे हंस रहे थे। फिर वे केवल तेजोमय रूप में दृष्टिगोचर हुए। उनका वह स्वरूप निराकार, निरंजन, उपाधि शून्य, निरीह और अत्यंत अद्भुत था। इस प्रकार एक क्षण में ही हिमवान ने उनके बहुत सारे रूप देख लिए। इससे उन्हें बड़ा विस्मय हुआ और वे तुरंत ही परमानंद में निमग्न हो गए। फिर सुंदर लीला करने वाले उन भिक्षु शिरोमणि ने हिमवान और मैना से दुर्गा को ही भिक्षा के रूप में मांगा, दूसरी कोई वस्तु ग्रहण ही नहीं की। परंतु शिवजी की माया से मोहित होने के कारण शैलराज ने उनकी उस प्रार्थना को स्वीकार नहीं किया। फिर भिक्षु ने भी कोई वस्तु नहीं ली और वे वहां से अंतर्ध्यान हो गए। तब मैना और शैलराज को उत्तम ज्ञान हुआ और वे सोचने लगे कि भगवान शिव हमें अपनी माया से छल कर अपने स्थान को चले गए। ये विचार कर उन दोनों की भगवान शिव में पराभक्ति हुई, जो महान मोक्ष की प्राप्ति कराने वाली दिव्य तथा संपूर्ण आनंद प्रदान करने वाली है। श्री ब्रह्मा जी कहते हैं, नारद, मैना और हिमवान की भगवान शिव के प्रति उच्च कोटि की अनन्य भक्ति देख इंद्र आदि सभी देवता परस्पर विचार करने लगे। फिर गुरु बृहस्पति और ब्रह्मा जी की सम्मति के अनुसार सभी मुख्य देवताओं ने शिव जी के पास जाकर उनको प्रणाम किया और वे हाथ जोड़कर उनकी स्तुति इस प्रकार करने लगे। हे देवदेव, महादेव, हे करुणाकर, हे शंकर जी, हम सब आपकी शरण में आए हैं, कृपा कीजिए। आपको हे प्रभु नमस्कार है। हे स्वामिन, आप भक्त वत्सल होने के कारण सदा भक्तों के कार्य सिद्ध करते हैं, दीनों का उद्धार करने वाले और दया के सिंधु हैं और भक्तों को हर विपत्तियों से मुक्ति दिलाने वाले हैं। इस प्रकार महेश्वर की स्तुति करके देवराज इंद्र सहित संपूर्ण देवताओं ने मैना और हिमवान की अन्य शिव भक्ति के विषय में सारी बातें आदरपूर्वक बताईं। देवताओं की वह बात सुनकर महेश्वर ने उनकी प्रार्थना स्वीकार कर ली और हंसते हुए उन्हें आश्वासन देकर विदा किया। तब सभी देवता अपना कार्य सिद्ध हुआ मानकर भगवान सदाशिव की प्रशंसा करते हुए शीघ्र अपने घर को लौटकर प्रसन्नता का अनुभव करने लगे। फिर भक्त वत्सल महेश्वर भगवान शंभु, जो कि माया के स्वामी हैं, निर्विकार चित्त से शैलराज के यहाँ गए। उस समय गिरिराज हिमवान सभा भवन में अपने बंधु वर्ग से घिरे हुए पार्वती जी सहित प्रसन्नतापूर्वक बैठे हुए थे। इसी अवसर पर वहां सदा शिव ने पदार्पण किया। वे हाथ में दंड, छत्र, शरीर पर दिव्य वस्त्र, ललाट में उज्जवल तिलक और एक हाथ में स्फटिक की माला के साथ गले में शालग्राम धारण किए हुए भक्तिपूर्वक हरि नाम का जप कर रहे थे और देखने में साधु वेशधारी ब्राह्मण जान पड़ते थे।
उन्हें अपने दर पर आया हुआ देखकर सपरिवार हिमवान उठकर खड़े हो गए। उन्होंने उन अपूर्व अतिथि देवता को भूतल पर दंड के समान पढ़कर भक्ति भाव से साष्टांग प्रणाम किया। देवी पार्वती ब्राह्मण रूपधारी प्राणेश्वर शिव को पहचान गई थी, अतः उन्होंने भी उन्हें मस्तक झुकाया और मन ही मन बड़ी प्रसन्नता के साथ उनकी स्तुति की। आखिरकार उनके भावी वर उनके घर पर जो पधारे थे। ब्राह्मण रूपधारी शिव ने उन सभी को प्रेम पूर्वक आशीर्वाद दिया, किंतु शिवा को सबसे अधिक मनोवांछित शुभाशीर्वाद प्रदान किया। शैलाधिराज हिमवान ने बड़े आदर से उन्हें मधुपर्क आदि पूजन सामग्री भेंट की और उस ब्राह्मण ने बड़ी प्रसन्नता के साथ वो सब कुछ ग्रहण किया। फिर गिरिश्रेष्ठ हिमाचल ने उनका कुशल समाचार पूछा। हे मुने, अत्यंत प्रीतिपूर्वक उन द्विजराज की विधिवत पूजा करके शैलराज ने पूछा कि हे महाराज, आप कौन हैं? तब उन ब्राह्मण शिरोमणि ने गिरिराज से शीघ्र ही आदरपूर्वक कहा। वे कहने लगे, गिरिश्रेष्ठ, मैं उत्तम विद्वान वैष्णव ब्राह्मण हूँ और ज्योतिषी की वृत्ति का आश्रय लेकर भूतल पर भ्रमण करता रहता हूँ। मन के समान मेरी गति है। मैं सर्वत्र जाने में समर्थ और गुरु की दी हुई शक्ति से सर्वज्ञ, परोपकारी, शुद्धात्मा, दया सिंधु और विकार नाशक हूँ। मुझे ज्ञात हुआ है कि तुम अपनी इस लक्ष्मी सरीखी सुंदर रूप वाली दिव्य सुलक्षणा अपनी पुत्री को एक आश्रय रहित असंग, कुरूप और गुणहीन वर महादेव के हाथ में देना चाहते हो। वे रुद्र देवता मरघट में वास करते, शरीर में सांप लपेटे रहते और योग साधते फिरते रहते हैं। उनके पास पहनने के लिए एक वस्त्र भी नहीं है, वैसे ही रंग धड़ंग घूमते हैं, आभूषण की जगह सर्प धारण करते हैं और उनके कुल का नाम तक आज तक किसी को ज्ञात नहीं हुआ। वे कुपात्र और कुशील हैं, स्वभावतः विहार से दूर रहते हैं, सारे शरीर में भस्म रमाते हैं, क्रोधी और अविवेकी हैं और उनकी अवस्था कितनी है ये तक किसी को ज्ञात नहीं। वे अत्यंत कुत्सित जटा का बोझ सदा सिर पर धारण किए रहते हैं। वे भले बुरे सभी को आश्रय देने वाले, भ्रमणशील, नागहारधारी, भिक्षुक, कुमार्ग परायण और हठपूर्वक वैदिक मार्ग का त्याग करने वाले हैं। ऐसे अयोग्य वर को आप अपनी इतनी सुलक्षणा बेटी ब्याहना चाहते हैं? अचल राज, अवश्य ही आपका ये विचार मंगलदायक नहीं है। नारायण कुल में उत्पन्न ज्ञानियों में श्रेष्ठ है गिरिराज, मेरे कथन का मर्म समझो। तुमने जिस पात्र को ढूंढ रखा है वह इस योग्य नहीं है कि उसके हाथ में पार्वती का हाथ दे दिया जाए। शैलराज, तुम ही देखो, उनके एक भी भाई बंधु तक नहीं। तुम तो बड़े बड़े रत्नों की खान हो, किंतु उनके घर में भूजी भांग भी नहीं है और वे सर्वथा निर्धन हैं।
गिरिराज, तुम शीघ्र ही अपने भाई बंधुओं से, मैना देवी से, सभी बेटों से और पंडितों से भी प्रयत्न पूर्वक पूछ लो, किंतु पार्वती से मत पूछना, उनसे कुछ मत पूछना, क्योंकि उन्हें तो शिव के गुण दोष की परख ही नहीं है। श्री ब्रह्मा जी कहते हैं, हे नारद, ऐसा कहकर वे ब्राह्मण देवता जो नाना प्रकार की लीला करने वाले शांत स्वरूप शिव ही थे, शीघ्र खा पीकर आनंद पूर्वक वहां से अपने घर को चल दिए। उनका काम जो हो गया था। अब मैना का कोप भवन में प्रवेश, भगवान शिव का हिमवान के पास सप्तऋषियों को भेजना तथा हिमवान द्वारा उनका सत्कार, सप्तऋषियों तथा अरुंधति का और महर्षि वशिष्ठ का मैना और हिमवान को समझाकर पार्वती का विवाह भगवान शिव के साथ करने के लिए कहना। इसका वर्णन अब आप सुनिए। श्री ब्रह्मा जी कहते हैं, ब्राह्मण रूपधारी शिव जी के वचनों का मैना के ऊपर बड़ा प्रभाव पड़ा। वो उनकी बातों में आ गई और उन्होंने फिर दुखी होकर अपने पति गिरिराज से कहा कि हे गिरिराज, इन वैष्णव ब्राह्मण ने शिव जी की जो निंदा की है उसे सुनकर मेरा मन उनकी ओर से बहुत खिन्न और बहुत विरक्त हो गया है। शैलेश्वर, रुद्र के रूप, शील और नाम सभी कुत्सित हैं और मैं अब उन्हें अपनी सुलक्षणा पुत्री कदापि नहीं दूंगी। यदि आप मेरी बात नहीं मानोगे तो मैं निस्संदेह मर जाऊंगी और अभी इस घर को छोड़ दूंगी अथवा विष खा लूंगी। पार्वती के गले में फांसी लगाकर गहन वन में चली जाऊंगी या फिर मैं उसे महासागर में डुबो दूंगी, परंतु अपनी बेटी को रुद्र के गले नहीं मढ़ूंगी। ऐसा कहकर मैना देवी तुरंत कोप भवन में चली गई और अपने हार को फेंक कर रोती हुई धरती पर लौट गई। इधर भगवान शिव को इस बात का पता चल गया। तब उन्होंने अरुंधति सहित सप्तऋषियों को बुलाया और मैना के पास जाकर उन्हें समझाने की आज्ञा दी। शिव जी का आदेश प्राप्त कर भगवान शिव को नमस्कार कर वे दिव्य ऋषि आकाश मार्ग से उस स्थान को चल दिए जहां हिमवान की नगरी थी। उस दिव्यपुरी को देखकर उन सप्तऋषियों को बड़ा विस्मय हुआ। वे हिमाचलपुरी की परस्पर प्रशंसा करते हुए सभी ऐश्वर्यों से भरे पूरे हिमवान के घर जा पहुंचे। उन सूर्य तुल्य तेजस्वी सातों ऋषियों को दूर से ही आकाश के रास्ते आते देख हिमवान को भी बड़ा विस्मय हुआ। वे बोले, ये सात सूर्य तुल्य तेजस्वी मुनि मेरे पास आ रहे हैं, मुझे प्रयत्न पूर्वक इस समय इनकी पूजा अवश्य करनी चाहिए। सबको सुख देने वाले हम गृहस्थ लोग धन्य हैं जिनके घर पर ऐसे महात्मा पदार्पण किया करते हैं। श्री ब्रह्मा जी कहने लगे, इसी समय वे मुनि आकाश से उतरकर पृथ्वी पर आकर खड़े हो गए। उन्हें सामने देख हिमवान बड़े आदर के साथ आगे बढ़े और हाथ जोड़ मस्तक झुकाकर उन सप्तऋषियों को प्रणाम करने के बाद उन्होंने बड़े सम्मान के साथ उन सब की पूजा की और उन्हें आगे करके कहने लगे कि मेरा गृहाश्रम आज धन्य हो गया।
ऐसा कहकर उन्हें बैठने के लिए भक्तिपूर्वक आसन लाकर दिया। जब वे सभी आसनों पर विराजमान हो गए, तब उनकी आज्ञा लेकर हिमवान भी बैठे और वहां उन ज्योतिर्मय महर्षियों से इस प्रकार कहने लगे, आज मैं धन्य हो गया हूँ, कृतकृत्य हो गया हूँ, मेरा जीवन सफल हो गया है। मैं लोक में बहुत से तीर्थों की भांति दर्शनीय बन गया, क्योंकि आप जैसे विष्णु रूपी महात्मा यहाँ पधारे हैं। आप लोग पूर्ण काम हैं। हम दीनों के घरों में आपका भला क्या काम हो सकता है? फिर भी मुझ सेवक के योग्य यदि कोई भी कार्य है तो हे प्रभु, हे मुनिवरो, आप कृपा पूर्वक उसे अवश्य कहिए। उसे पूर्ण करने से तो मेरा जीवन सफल हो जाएगा। तब ऋषिगण कहने लगे, शैलराज, भगवान शिव को जगत का पिता कहा गया है और शिवा को जगन माता कहा गया है। अतः तुम्हें महात्मा शंकर को अपनी कन्या दे देनी चाहिए। हिमालय, ऐसा करके तुम्हारा जन्म सफल हो जाएगा और तुम जगत गुरु के भी गुरु हो जाओगे, इसमें कोई संशय नहीं। मुनीश्वर, सप्त ऋषियों का ये वचन सुनकर हिमवान ने दोनों हाथ जोड़ उन्हें प्रणाम करके इस प्रकार कहा, महाभाग सप्त ऋषियों, आप सभी ने जो बात कही है उसे शिव की इच्छा से तो मैंने पहले से ही मान रखा था, किंतु प्रभु, इन दिनों एक वैष्णव धर्मी ब्राह्मण ने आकर भगवान शिव के प्रति प्रसन्नतापूर्वक बहुत सारी उल्टी बातें बताई हैं। तभी से शिवा की माता का ज्ञान भ्रष्ट हो गया है और वे अपनी बेटी का विवाह उस योगी रुद्र के साथ करना ही नहीं चाहती। हे ब्राह्मणों, वे बड़ा भारी हट करके मैले कपड़े पहन कोप भवन में चली गई हैं और समझाने पर भी समझ नहीं रही। मैं भी उस वैष्णव ब्राह्मण की बात सुनकर ज्ञान भ्रष्ट हो गया हूं। आपसे सच कहता हूं, भिक्षुक रूपधारी महेश्वर को बेटी देने की मेरी भी अब इच्छा नहीं रही। श्री ब्रह्मा जी कहते हैं, नारद, मुनियों के बीच में बैठे हुए शैलराज शिव की माया से मोहित होकर उपर्युक्त बात कहकर चुप हो गए। तब उन सभी सप्तर्षियों ने शिव की माया को समझ लिया और प्रशंसा करके मेनका के पास अरुंधति को भेजा। पति की आज्ञा पाकर ज्ञानदायिनी अरुंधति देवी तुरंत उस घर में गई, उस कोप भवन में गई जहां मैना और पार्वती थी। जाकर उन्होंने देखा कि मैना तो शोक से आकुल होकर पृथ्वी पर पड़ी है। तब उन साध्वी देवी ने बड़ी सावधानी के साथ मधुर और हितकर बात कही। अरुंधति बोली, हे साध्वी रानी मैनके, उठो, मैं अरुंधति तुम्हारे घर में आई हूं और दयालु सप्तऋषि भी पधारे हैं। अरुंधति का स्वर सुनकर मेनका शीघ्र धरती से उठ गई और लक्ष्मी जैसी तेजस्विनी उन पतिव्रता देवी के चरणों में मस्तक रखकर बोली, अहो, हम पुण्य जन्मा जीवों को आज ये किस पुण्य का फल मिला है कि हमारे इस घर में जगत सृष्टा ब्रह्मा जी की पुत्र वधु और महर्षि वशिष्ठ की पत्नी पधारी है। देवी, आप किस लिए आई हैं ये मुझे बताइए। मैं और मेरी पुत्री आपकी दासी के समान हैं, आप हम पर कृपा कीजिए।
मेनका के ऐसा कहने पर साध्वी अरुंधति ने उनको बहुत अच्छी तरह समझाया, बुझाया और उन्हें साथ ले वे प्रसन्नतापूर्वक उस स्थान पर आई जहां वे सप्तऋषि विद्यमान थे। सप्तऋषि बातचीत में बड़े निपुण थे। उन सभी ने भगवान शिव के युगल चरणारविंदों का स्मरण करके शैलराज को समझाना आरंभ किया। ऋषिगण इस प्रकार कहने लगे, शैलेंद्र, हमारा शुभ कारक वचन सुनो। तुम पार्वती का विवाह शिव के साथ कर दो और संहारकर्ता रुद्र के ससुर हो जाओ। शंभु तो सर्वेश्वर हैं, वे किसी से याचना नहीं करते। स्वयं श्री ब्रह्मा जी ने भी तारकासुर के विनाश के लिए एक वीर पुत्र उत्पन्न करने के उद्देश्य को लेकर भगवान शिव से ये प्रार्थना की है कि वे अब विवाह कर लें। भगवान शंकर तो योगियों के शिरोमणि हैं, वे विवाह के लिए कतई उत्सुक नहीं हैं। केवल श्री ब्रह्मा जी की प्रार्थना से ही वे महादेव तुम्हारी कन्या का पाणी ग्रहण करेंगे। तुम्हारी पुत्री ने जब तपस्या की थी उस समय उनके सामने उन्होंने इससे विवाह की प्रतिज्ञा कर ली थी और अब केवल उन्हीं दो कारणों से भगवान शिव विवाह करेंगे। ऋषियों की ये बात सुनकर हिमालय हंस पड़े और फिर कुछ भयभीत होकर विनयपूर्वक बोले। हिमालय ने कहा, मैं शिव के पास कोई भी राजोचित सामग्री नहीं देखता हूं मुनिवर। उनका ना कोई घर है, ना ऐश्वर्य है और ना कोई स्वजन या बंधु बांधव ही है। मैं अत्यंत निर्लिप्त योगी को अपनी बेटी नहीं देना चाहता। आप लोग वेद विधाता ब्रह्मा जी के पुत्र हैं, अतः आप निश्चित विचार कीजिए और कहिए, जो पिता काम से, मोह से, भय से अथवा लोभ से किसी अयोग्य वर के हाथों में अपनी कन्या दे देता है, वह मरने के बाद घोर नरक में जाता है। अतः मैं स्वेच्छा से भगवान शूलपाणि को अपनी कन्या नहीं दूंगा। इसलिए महर्षियों, जो उचित विधान हो उसे आप लोग कीजिए। नारद हिमाचल के इस वचन को सुनकर बातचीत करने में निपुण महर्षि वशिष्ठ ने उनसे इस प्रकार कहा। वशिष्ठ कहने लगे, शैलेश्वर, मेरी बात सुनो। ये सर्वथा तुम्हारे लिए हितकारक, धर्म के अनुकूल, सत्य तथा इस लोक और परलोक में सुखदायक है। शैलराज, लोक तथा वेद में तीन प्रकार के वचन उपलब्ध होते हैं। शास्त्रज्ञ पुरुष अपनी निर्मल ज्ञान दृष्टि से उन सब प्रकार के वचनों को जानता है। एक तो वह वचन है जो तत्काल सुनने में बड़ा प्रिय लगता है, बड़ा सुंदर लगता है, परंतु अपने पीछे वह बड़ा ही असत्य और अहितकारक सिद्ध होता है। बहुत सारी ध्यान देने वाली बातें इस अध्याय में हैं, आप सभी ध्यानपूर्वक सुनिएगा। ऐसा वचन बुद्धिमान शत्रु ही कहता है और उससे कभी किसी का हित नहीं होता।
दूसरा वचन वो है जो आरंभ में तो अच्छा नहीं लगता, उसे सुनकर अप्रसन्नता होती है, नाराजगी हो सकती है, परंतु परिणाम में वह सुख देने वाला होता है, जिसे कटु सत्य भी कहते हैं। और इस तरह का वचन कहकर दयालु धर्मशील बंधु बांधव ही कर्तव्य का बोध कराता है। तीसरी श्रेणी का वचन वो है जो सुनते ही अमृत के समान मीठा लगता है और सभी काल में सुख देने वाला होता है। सत्य ही उसका सार होता है, इसलिए वह हितकारक होता है। ऐसा वचन सबसे श्रेष्ठ और सभी के लिए अभीष्ट है। शैलराज, इस तरह नीति शास्त्र में तीन प्रकार के वचन कहे गए हैं। इन तीनों में तुम्हें कौन सा वचन अभीष्ट है बताओ, मैं तुम्हारे लिए वैसा ही वचन कहूंगा। भगवान शंकर संपूर्ण देवताओं के स्वामी हैं, उनके पास बाह्य संपत्ति नहीं है। इसका कारण यह है कि उनका चित्त एकमात्र ज्ञान के महासागर में मग्न रहता है। जो ज्ञानानंद स्वरूप और सभी के ईश्वर हैं, उन्हें लौकिक बाह्य वस्तुओं की क्या इच्छा होगी। गृहस्थ पुरुष राज्य और संपत्ति से सुशोभित होने वाले वर को अपनी पुत्री देता है, क्योंकि किसी दीन दुखी को कन्या देने से पिता कन्याघाती होता है, उसे कन्या के वध का पाप लगता है। कौन जानता है कि भगवान शंकर दुखी है? कुबेर जिनके किंकर हैं, जो अपनी भ्रूभंग की लीला मात्र से संसार की सृष्टि और संहार करने में समर्थ हैं, उन्हें गुणातीत परमात्मा और प्रकृति से परे परमेश्वर कहा जाता है। सृष्टि पालन और संहार करने वाली जिनकी त्रिविध मूर्ति ही ब्रह्मा, विष्णु और हर नाम धारण करती है, उन्हें कौन निर्धन अथवा कौन दुखी कह सकता है? ब्रह्मलोक में निवास करने वाले ब्रह्मा, क्षीर सागर में रहने वाले श्री हरि तथा कैलाशवासी हर, ये सब शिव की ही विभूतियां हैं। शिव से प्रकट हुई प्रकृति भी अपने अंश से तीन प्रकार की मूर्तियों को धारण करती है। जगत में लीला शक्ति से प्रेरित होकर वह अपनी कला से बहुत सा रूप धारण करती है। समस्त वांग्मय की अधिष्ठात्री देवी वाणी उनके मुख से प्रकट हुई है और सर्वसम्मत स्वरूपिणी लक्ष्मी वक्ष स्थल से आविर्भूत हुई है और शिवा ने देवताओं के एकत्र हुए तेज से अपने को प्रकट किया था। संपूर्ण दानवों का वध करके देवताओं को स्वर्ग की लक्ष्मी प्रदान की थी। देवी शिवा कल्पांतर में दक्ष की पत्नी के उदर से जन्म ले सती नाम से प्रसिद्ध हुई और हर को उन्होंने पति के रूप में प्राप्त किया। दक्ष ने स्वयं ही भगवान शिव को अपनी पुत्री दी थी। सती ने पति की निंदा सुनकर योग बल से अपने शरीर को त्याग दिया था। वे ही सती अब तुम्हारे घर में पैदा हुई हैं। शैलराज, वे शिवा जन्म जन्म में शिव की ही पत्नी होती हैं। प्रत्येक कल्प में बुद्धि रूपा दुर्गा ज्ञानियों की श्रेष्ठ माता होती हैं। ये सदा सिद्ध सिद्धदायिनी और सिद्ध रूपिणी हैं। भगवान हर चिता भस्म के रूप में सती के अस्थि चूर्ण को ही स्वयं प्रेम पूर्वक अपने अंगों में धारण करते हैं।
अतः हे गिरिराज, तुम स्वेच्छा से ही अपनी मंगलमयी कन्या को भगवान हर के हाथों में दे दो। यदि तुम नहीं दोगे तो वह स्वयं प्रियतम के स्थान में चली जाएंगी। देवेश्वर शिव तुम्हारी पुत्री का अनंत क्लेश देखकर ब्राह्मण के रूप में इसकी तपस्या के स्थान पर आए थे और इसके साथ विवाह की प्रतिज्ञा करके इसे आश्वासन और वर देकर अपने आवास स्थान को वापस लौट गए थे। हे गिरे, पार्वती की प्रार्थना से ही शंभु ने तुम्हारे पास आकर इसके लिए याचना की और तुम दोनों ने शिव भक्ति में मन लगाकर उनकी उस याचना को स्वीकार भी कर लिया था। गिरीश्वर, बताओ फिर किस कारण से तुम्हारी बुद्धि विपरीत हो गई? भगवान शिव ने देवताओं की प्रार्थना से प्रभावित होकर हम सब ऋषियों को और अरुंधति देवी को भी तुम्हारे पास भेजा है। हम तुम्हें यही शिक्षा देते हैं कि पार्वती को रुद्र के हाथों में दे दो। हे गिरे, ऐसा करने पर तुम्हें महान आनंद प्राप्त होगा। शैलेंद्र, यदि तुम स्वेच्छा से अपनी बेटी शिवा को शिव के हाथ में नहीं दोगे तो भावी के बल से इन दोनों का विवाह हो जाएगा। तात, भगवान शंकर ने तपस्या में लगी हुई पार्वती को ऐसा ही वर दिया। भगवान की की हुई प्रतिज्ञा कभी पलट नहीं सकती। गिरिराज, ईश्वर के वश में रहने वाले समस्त साधु पुरुषों की भी प्रतिज्ञा का संसार में किसी के द्वारा उल्लंघन होना कठिन है। फिर साक्षात ईश्वर की प्रतिज्ञा के लिए तो कहना ही क्या है। जय भोलेनाथ। आज का अध्याय समाप्त हुआ। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको शिव पुराण की कथाएं सुनना पसंद है तो हो सके इन वीडियोस को आप अपने जितने भी जान पहचान वाले लोग हैं उन सभी के साथ जरूर शेयर कीजिएगा।